Good morning dear student. So last video में स्टूडेंट हम लोगों ने डिस्कस किया था मैग्निफिकेशन एंड साइन कन्वेंशन के बारे में। आज हम लोग सब numericals related to mirror formula and magnification discuss करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं थोड़ा सा रिवाइज करा देता हूँ स्टूडेंट। मैग्निफिकेशन हमारा क्या था बेसिकली? मैग्निफिकेशन था student the size of image upon size of object या the position of image upon position of object था हमारा मैग्निफिकेशन। और हमें ये रियल में बताता था मैग्निफिकेशन कि इमेज का साइज ऑब्जेक्ट के साइज के कितने टाइम्स है, कितने गुना है, कम भी हो सकता है ज़्यादा भी हो सकता है, बट कितने गुना है ये बताता है हमें, ठीक है स्टूडेंट। ठीक है, अब स्टूडेंट हम बात करते हैं मिरर फॉर्मूला की। मिरर फॉर्मूला में मैंने आपको बताया था what is mirror formula. So mirror formula is one upon F is equal to क्या था student, one upon F is equal to one upon U plus one upon V हमारा मिरर फॉर्मूला था जिसका हम यूज करेंगे। और यू, वी और एफ के साइन कन्वेंशन मैं आपको प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ। यू क्या है, पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट, वी क्या है, position of image, and F क्या है, focal length of the mirror. ठीक है डियर स्टूडेंट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला न्यूमेरिकल स्टूडेंट हम देखते हैं, बहुत ही सिंपल है, आपके एनसीईआरटी से रिलेटेड न्यूमेरिकल है और कुछ क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम के पूछे गए क्वेश्चन हैं, ठीक है, बड़े सिंपल से हैं और आपको बहुत अच्छे से आ भी जाएंगे, आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना, ठीक है, इनको नोटबुक में नोट डाउन कर लेना। उससे पहले स्टूडेंट मैं आपको ये रिवाइज करा चुका हूँ कि H I is equal to H O होगा तो ये याद रखना स्टूडेंट, सभी न्यूमेरिकल को सोल्व करते समय आपको सारी इमेज फॉर्मेशन अच्छे से आनी चाहिए। अगर आप ये न्यूमेरिकल पहली बार देख रहे हैं तो याद रखना इससे पहले इमेज फॉर्मेशन को बहुत अच्छे से रिवाइज करें, क्योंकि सभी न्यूमेरिकल में ए टू जेड सभी न्यूमेरिकल में साइन कन्वेंशन का, इमेज फॉर्मेशन का इस्तेमाल होगा। ठीक है जी स्टूडेंट, मैं आपको हेल्प के हेल्प के लिए दिखाता रहूंगा इमेज फॉर्मेशन कौन सी बन रही है, ठीक है। सो हम पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं student, the radius of a mirror is thirty centimetre. एक मिरर की रेडियस थर्टी सेंटीमीटर है, find focal length. Student focal length और रेडियस ऑफ कर्वेचर में क्या रिलेशन होता है, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि स्टूडेंट पोल से सेंटर तक के बीच की डिस्टेंस को हम बोलते हैं radius of curvature, this is radius of curvature. और आपको ये भी बता चुका हूं मैं कि पोल से और फोकस पॉइंट के बीच की डिस्टेंस को फोकल लेंथ बोलते हैं। तो स्टूडेंट यहां से यहां तक की डिस्टेंस जितनी होती है उतनी ही डिस्टेंस यहां से यहां तक की भी होती है। यहां से यहां तक की एफ होती है, फोकल लेंथ होती है, और यहां से यहां तक की भी फोकल लेंथ होती है। तो यहां से यहां तक कितनी हो जाएगी, focal length plus focal length कितनी होगी, टू फोकल लेंथ। मतलब रेडियस ऑफ कर्वेचर जो होता है वो टू फोकल लेंथ के बराबर होता है। रेडियस ऑफ कर्वेचर जो होता है स्टूडेंट टू फोकल लेंथ के बराबर होता है। तो हम फोकल लेंथ अगर निकालनी चाहे तो आर अपॉन टू कर देते हैं, रेडियस का आधा कर देते हैं। हमारा फॉर्मूला स्टूडेंट पता है हमें, फॉर्मूला क्या होता है, आर is equal to होता है स्टूडेंट टू एफ।
Radius of curvature क्या होता है? फोकल लेंथ का टू टाइम्स होता है, ये आपको बता चुका हूँ प्रीवियस वीडियो में भी। सो, यहाँ से हमें एफ की वैल्यू चाहिए तो are to को हमने इधर डिवाइड में पहुंचा दिया, ठीक है। So focal length is equal to radius upon two. Radius कितनी थी स्टूडेंट हमारी? थर्टी सेंटीमीटर, तो we will put here thirty centimetre upon two. इससे टू से thirty cancel, fifteen centimetre will be radius of curvature, sorry focal length, ठीक है डियर स्टूडेंट। फोकल लेंथ कितनी? फिफ्टीन सेंटीमीटर, ठीक है। आपके अगर यहाँ पे मिरर दिया होता तो आप इसका साइन भी बता सकते थे, क्योंकि आपको मिरर नहीं दिया हुआ यहाँ पे। अगर मिरर की बात करते तो आप यहाँ पे साइन भी बता सकते थे। अगर यहाँ पे कॉन्केव मिरर होता तो ये निगेटिव होती, अगर यहाँ पे कॉन्वेक्स होता तो ये पॉजिटिव होती। क्यों होता, जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन में जरूरत पड़ेगी तो मैं आपको बताऊंगा सारे साइन कन्वेंशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट, नेक्स्ट क्वेश्चन है an object is placed at twenty centimetre in front of concave mirror. Student इधर देखिए, आपके पास कोई कॉन्केव मिरर है, आपके पास कोई कॉन्केव मिरर है, मान लेते हैं ये कॉन्केव मिरर है, इसके सामने कहीं ट्वेंटी सेंटीमीटर दूर पे ऑब्जेक्ट रखा है, इसके सामने twenty centimetre front of concave mirror क्या रखा है, ऑब्जेक्ट रखा है। इस मिरर की फोकल लेंथ कितनी बता रखी है स्टूडेंट? टेन सेंटीमीटर बता रखी है। आपको वी बताना है और एम बताना है। तो आप स्टूडेंट सबसे पहले क्या लिखेंगे, आप सॉल्यूशन लिखने के तुरंत बाद सबसे पहले लिखेंगे मिरर का नाम, कौन सा मिरर है। इससे बहुत हेल्प मिलती है। क्यों लिखेंगे बताऊंगा आपको, बहुत गलती हो सकती है अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो। तो फॉर कॉन्केव मिरर फिर लिखते हैं स्टूडेंट गिवन डेटा। हमें क्या पता है, पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट, जहां पर ऑब्जेक्ट रखा होता है पोल से वो डिस्टेंस पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट कहलाती है, ये आपको बता रखा है, ठीक है। So the position of object कितनी है student, twenty centimetre. So U is equal to twenty centimetre, ठीक है स्टूडेंट। अब ये माइनस क्यों लगा रखा है, अब स्टूडेंट इधर देखिए, साइन कन्वेंशन में मैंने आपको क्या बताया था कि सभी ऑब्जेक्ट पोल से लेफ्ट में लिए जाते हैं। ऑब्जेक्ट हमेशा किधर होते हैं, पोल से लेफ्ट में, इसलिए ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस या यूं कहूं कि पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट हमेशा स्टूडेंट निगेटिव लेते हैं। यू की वैल्यू चाहे मिरर हो चाहे लेंस हो, चाहे कोई सा भी मिरर हो चाहे कोई सा भी लेंस हो, यू की वैल्यू हमेशा निगेटिव लेते हैं। क्लियर स्टूडेंट, you की वैल्यू हमने निगेटिव ले ली। अब स्टूडेंट फोकल लेंथ की बात करते हैं। फोकल लेंथ हमें दे रखी है, focal length of the mirror it is ten centimetre लिख दी। ये माइनस क्यों ले रखी है स्टूडेंट मैंने, क्योंकि आप देखिए स्टूडेंट फोकल लेंथ क्या होती है, जहां पर light रे इंटरसेक्ट करती है टकराने के बाद पैरेलल वाली, ये पोल के लेफ्ट में है या राइट में है, तो सर लेफ्ट में, और लेफ्ट में सारी डिस्टेंस कैसी होती है, माइनस होती है। सो पोल से एफ की डिस्टेंस, ये जो डिस्टेंस है स्टूडेंट माइनस में है, तो will take it as a minus.
Focal length F is equal to minus ten centimetre. ठीक है डियर स्टूडेंट, अब हमने क्या किया, एफ और यू तो हमें पता है, वी हम फाइंड कर लेंगे। वी, एफ और यू का कौन सा फॉर्मूला है स्टूडेंट, तो आंसर एक ही फॉर्मूला है जो हमारा मिरर फॉर्मूला होता है। What is mirror formula? So mirror formula is one upon F is equal to one upon V plus one upon U. Clear है? वैल्यू पुट कर देंगे। वन अपॉन एफ की वैल्यू कितनी होगी, होती है स्टूडेंट, माइनस टेन सेंटीमीटर रख दिया। विद साइन रखेंगे, साइन नहीं रखेंगे तो आप क्वेश्चन गलत कर देंगे, और क्वेश्चन गलत करेंगे तो आपको नंबर मिलेंगे बोर्ड एग्जाम में डबल जीरो। ठीक है, वन अपॉन वी हमें, वी हमें फाइंड करना है, वन अपॉन वी को ऐसे रख दिया, plus one upon U, U की वैल्यू कितनी, minus twenty centimetre, with sign रखेंगे, बता रहा हूं मैं दोबारा आपको। ठीक है स्टूडेंट, इस वन अपॉन वी को एक साइड में रहने देते हैं इधर इज इक्वल टू से इधर, और वन अपॉन माइनस ट्वेंटी को इज इक्वल टू से उधर लेके चले जाएंगे। स्टूडेंट जब ये one upon minus twenty is equal to से उधर लेके चले जाएंगे तो minus one, one upon minus के ट्वेंटी उधर जाके प्लस का हो जाएगा, क्योंकि इधर ये माइनस का है, तो minus one upon ten plus one upon twenty हो जाएगा। वी वन अपॉन वी इधर रहेगा, ये उधर चला जाएगा। वन अपॉन वी बराबर माइनस के one upon ten plus one upon twenty. दोस्तों ये समझ आ रहा है आपको? ठीक है, अब नीचे एलसीएम लेंगे और इसको सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, एलसीएम कितना आएगा स्टूडेंट बताइए इसका जल्दी से, एलसीएम कितना आएगा? So LCM will be student कितना हो जाएगा LCM, LCM will of this will be twenty centimetre. Ten और ट्वेंटी का ट्वेंटी सेंटीमीटर एलसीएम आ जाएगा। टेन से ट्वेंटी कैंसिल, कितना बचा टू, टू की मल्टीप्लाई ऊपर करी, माइनस ऑलरेडी है तो माइनस का आ गया, माइनस के टू प्लस ट्वेंटी से ट्वेंटी कैंसिल, वन बचा, वन की मल्टीप्लाई ऊपर करी तो वन आ गया। अब माइनस के टू और प्लस के वन, आपके पास कर्जा दो रुपए का और आपके पास है एक रुपया, मतलब कर्जा दो रुपए का है और आपको कोई रुपए एक दे रहा है, तो आपके पास कितना बचेगा, एक रुपया बचेगा, वो भी कर्जे का, तो एक तो आप कर्जे का दे देंगे, एक रुपया कर्जे का बचेगा। माइनस मतलब स्टूडेंट माइनस का, ठीक है, माइनस के ज्यादा है तो माइनस का आया। अपॉन में ट्वेंटी, ये किसकी वैल्यू आई स्टूडेंट, वन अपॉन वी की वैल्यू, वी की वैल्यू नहीं है, this is not the value of V, याद रहे, वन अपॉन वी की value is equal to minus के वन अपॉन ट्वेंटी। अब स्टूडेंट अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करें वी की माइनस वन में और ट्वेंटी की वन में, तो v is equal to हो जाएगा माइनस के ट्वेंटी सेंटीमीटर। स्टूडेंट v की वैल्यू हमें पता चल गई माइनस के ट्वेंटी सेंटीमीटर है। अब स्टूडेंट v की वैल्यू माइनस के ट्वेंटी सेंटीमीटर देखते ही आपको तुरंत समझ में आना चाहिए कि v मतलब पोजीशन ऑफ इमेज किधर माइनस क्यों आ रही है। सो आंसर है position of image student minus इसलिए आ रही है क्योंकि हमें पता है, देखिए इधर, क्योंकि कॉनकेव मिरर में इमेज फॉर्मेशन लेफ्ट में होती है, तब एच आई माइनस ले, तब वी माइनस होता है।
तब व्यू क्या होता है स्टूडेंट? माइनस होता है। निगेटिव कब होता है? जब पोल से लेफ्ट में इमेज बनती है। और स्टूडेंट जब पोल से लेफ्ट में इमेज बनती है तो आपको प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूं मैं, इमेज हमेशा रियल एंड इन्वर्टेड बनती है। जिधर से ऑब्जेक्ट आ रहा है उधर ही इमेज अगर बन रही है तो सभी image real and inverted image form करती है। ये आपको प्रीवियस वीडियो में बहुत अच्छे से बता चुका हूं, अगर नहीं यकीन तो आप इधर देख सकते हैं। तभी मैं कह रहा हूं स्टूडेंट सारी इमेज फॉर्मेशन आपको याद होनी चाहिए। देखिए मेरे किधर बन रही है इमेज, पोल से इधर रियल एंड इन्वर्टेड, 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 पोल से बैक साइड वर्चुअल एंड इरेक्ट। याद रहे माइनस का मतलब लेफ्ट में बनी है इमेज, और लेफ्ट में स्टूडेंट कैसी इमेज बनती है, virtual real and inverted image बनती है। तो हम कह सकते हैं this is a real and inverted. ये क्या है स्टूडेंट, ये नेचर ऑफ द इमेज है। इमेज का नेचर कैसा है, रियल एंड इन्वर्टेड। वी की वैल्यू पोजीशन कितनी है, पोजीशन हमें चली पता माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर। नेचर हमने बता दिया इसको देख के कि इमेज का नेचर रियल एंड इन्वर्टेड है। ठीक है, दो चीजें आपको बता दी। तीसरी चीज पूछेगा आपसे कि इसका साइज बताइए, मैग्निफिकेशन बताइए इसका। So what will you say about magnification? You will say that magnification is the minus V upon U. V की वैल्यू हमें पता है स्टूडेंट, माइनस फॉर्मूले हमें फॉर्मूले में है हमारा, तो माइनस को बाहर रखा, v की वैल्यू माइनस में है तो v की वैल्यू माइनस, याद रखना विद साइन रखेंगे, बता रहा हूं मैं पहले से ही आपको। माइनस ट्वेंटी रखा विद साइन, माइनस ट्वेंटी, u भी माइनस ट्वेंटी है जैसे अभी बताया आपको मैंने। U की वैल्यू कितनी थी स्टूडेंट, माइनस ट्वेंटी। देखिए फॉर्मूला में क्या क्वेश्चन क्या था हमारा, u की वैल्यू भी माइनस ट्वेंटी, v की वैल्यू भी minus twenty, so m is equal to minus twenty one minus twenty से कैंसिल, माइनस के वन बचा, m is equal to minus one. बोलो समझ आया स्टूडेंट या नहीं आया? अब स्टूडेंट इससे क्या चलता है पता, इससे हमें ये चलता है पता कि ऑब्जेक्ट का साइज देखिए v और u दोनों बराबर आए या नहीं आए। V और u बराबर कब होते हैं स्टूडेंट, जब ऑब्जेक्ट हमारा सेंटर पे होता है। जब ऑब्जेक्ट हमारा कहां पर होता है स्टूडेंट, सेंटर पे होता है। ये भी इमेज फॉर्मेशन से आपको पता होना चाहिए। जब सेंटर पे होता है तब हमारा v is equal to U होता है और H I is equal to H O होता है। Size of object is equal to size of image भी होता है। ठीक है dear student, question number third देखते हैं स्टूडेंट। अगर आपको ये समझ में आ रहा है ठीक है, तो आप इसको नेक्स्ट क्वेश्चन को खुद से सोल्व करने की कोशिश करें। मैं तो इनको आपको इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि आपको प्रैक्टिस हो जाएगी, आप इसको बहुत जल्दी से सोल्व कर पाएंगे। ठीक है, थोड़ा स्पीड बढ़ाता हूं मैं। क्वेश्चन बेसिकली हमारा student an object of size four centimetre, object का साइज चार सेंटीमीटर है और ऑब्जेक्ट की साइज को हम स्टूडेंट एच ओ से डिनोट करते हैं। तो हमने लिख लिया size of object H O is equal to four centimetre. याद रखना, ये लिखना मत भूलना, कौन सा मिरर है, कौन सा मिरर है, सबसे पहले यही लिखना है, ध्यान रखना।
ठीक है। So size of object H O is equal to 4 centimetre is placed at 15 centimetre in front of concave mirror. ये 4 सेंटीमीटर का ऑब्जेक्ट स्टूडेंट कॉनकेव मिरर के 15 सेंटीमीटर दूर पे रखा है, मतलब ये ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस कितनी है, 15 सेंटीमीटर। ऑब्जेक्ट कितनी दूरी पे रखा है, 15 सेंटीमीटर पे। तो U is equal to 15 centimetre and focal length हमें दे रखी है in front of concave mirror of focal length 20 centimetre. इसकी स्टूडेंट फोकल लेंथ कितनी है, 20 सेंटीमीटर। आपको सारी प्रॉपर्टी बतानी है इमेज की, कौन कौन सी होती है स्टूडेंट इमेज की property, nature, position of image and size of image. तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट की। स्टूडेंट ये माइनस होती है हमेशा, ठीक है। फोकल लेंथ अगर कॉनकेव होगा तो निगेटिव, क्योंकि लेफ्ट में होती है तो निगेटिव ही हो जाएगी। यूजिंग साइन कन्वेंशन हम यूज करते हैं, मिरर फॉर्मूला लगाते हैं, हमें एफ पता है, यू पता है, वी फाइंड कर लेंगे। कैसे फाइंड करेंगे, एफ की वैल्यू पुट करेंगे वन अपॉन माइनस ट्वेंटी, क्योंकि एफ की वैल्यू 20 है। माइनस क्यों लगाया, क्योंकि ये कॉनकेव मिरर है। Is equal to one upon V plus one upon minus के फिफ्टीन, क्योंकि फोकल लेंथ की वैल्यू, सॉरी ऑब्जेक्ट के साइज की वैल्यू 15 सेंटीमीटर है, इसलिए हमने 15 को माइनस का लिखा क्योंकि ये माइनस की होती है। यू की वैल्यू हमेशा माइनस की होती है, ये सबको समझ आ रहा होगा, ठीक है डियर स्टूडेंट। हम क्या करते हैं, इस वन अपॉन माइनस फिफ्टीन को इधर लेके जाते हैं इक्वल टू से, इधर वन अपॉन वी बचेगा जो का टू, इधर वन अपॉन माइनस ट्वेंटी, ये प्लस में आया तो प्लस का वन अपॉन फिफ्टीन, दोनों को एलसीएम लेते हैं 60 आ जाता है। दोनों का एलसीएम कितना आता है स्टूडेंट, 60 आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए इधर, तो ये किसकी वैल्यू माइनस, ये 20 से 60 काटा कितना है स्टूडेंट, 20 से 60 काटा 3, 3 की मल्टीप्लाई ऊपर करी माइनस के 3, क्योंकि माइनस है ऑलरेडी यहाँ पर, प्लस 15 से 60 को काटा, 15 फोर जा 60, 4 बचा, 4 की मल्टीप्लाई ऊपर करी तो 4 आ गया, माइनस के 3 और प्लस के 4 कितना आता है स्टूडेंट, प्लस के 1, प्लस के 1 अपॉन 60, 1 अपॉन वी की वैल्यू है, 1 upon V is equal to 1 upon 60। Student cross multiply करते हैं तो वी की वैल्यू कितनी आ गई, 60। So V is equal to 60 centimetre. Student V की वैल्यू कैसी आई है, निगेटिव या पॉजिटिव? तो आंसर पॉजिटिव वैल्यू आई है। अब बताइए स्टूडेंट, इमेज पोल से लेफ्ट में बनेगी या राइट में बनेगी? तो आंसर है पोल से राइट में सारी वैल्यू डिस्टेंस की पॉजिटिव होती हैं। तो वी की वैल्यू अगर पॉजिटिव आई है तो पोल से राइट में इमेज बनी है। और स्टूडेंट बताइए जरा राइट में कैसी इमेज बनती है, कॉनकेव मिरर में, कॉनकेव मिरर में पोल से राइट में कौन सी इमेज बनती है? तो answer virtual and erect image बनती है। तो what is the nature of this image student? तो nature of this image will be image form behind the mirror, mirror के पीछे की तरफ बनी है, दिख रही होगी आपको, बीच अभी तो पॉजिटिव आया है, बिहाइंड द मिरर बनी है, as a position of image is positive, positive तभी आती है। तो हम कह सकते हैं image will be, the nature of image will be virtual and erect. ठीक है डियर स्टूडेंट, क्लियर है। हमने पोजीशन ऑफ इमेज फाइंड कर लिया, हमने नेचर ऑफ इमेज फाइंड कर लिया, अब हम मैग्निफिकेशन बता देंगे, साइज बता देंगे। साइज क्या होता है, एच आई, इमेज का साइज क्या होता है, H I. So magnification is equal to minus V upon U या is equal to H I upon H O. Student हमें वी की वैल्यू पता है, यू की वैल्यू पता है, एच ओ की वैल्यू पता है, एच आई की वैल्यू नहीं पता, फाइंड कर लेंगे। या हम कह सकते हैं M is equal to student हमारा फॉर्मूला होता है एम इज इक्वल टू होता है माइनस के V upon U, M is equal to हमारा H I upon H B H O भी होता है। तो H I upon H O को सामने रखने से पहले हम वी अपॉन यू से एम की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। एम की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, एम में स्टूडेंट माइनस वी, वी कितना है हमारा सिक्सटी, माइनस फॉर्मूले में है, यहाँ माइनस फॉर्मूले में नहीं आया, माइनस फॉर्मूले में है हमारे। सो माइनस से ये वी, जब यू की वैल्यू पुट करते हैं तो यू हमेशा माइनस में रखा जाता है, माइनस से माइनस कैंसिल, ये फॉर्मूले वाला, ये यू वाला जो हमेशा माइनस का होता है। फिफ्टीन से सिक्सटीन को काटा, फोर टाइम काटा स्टूडेंट, सो एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर आ जाएगी। एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी स्टूडेंट, फोर आ जाएगी। अब हम इस एम की वैल्यू को H I upon H O के इक्वल रख देते हैं क्योंकि ये फॉर्मूला पूरा है, M is equal to minus V upon U is equal to H I upon H O. ठीक है, सो जैसे ही वैल्यू पुट करते हैं वी की, वी की, यू की is equal to H I की, एच आई में फाइंड करना है और ओ की वैल्यू, एच ओ की वैल्यू फाइंड कर ली। देखो एच ओ हमेशा ऊपर की तरफ होता है इसलिए एच ओ हमेशा पॉजिटिव होता है, एच ओ ये भी बता चुका हूँ प्रीवियस वीडियो में। अब स्टूडेंट फोर यहाँ बचा, फोर यहाँ, फोर के मल्टीप्लाई क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एच आई की वैल्यू आएगी sixteen and it will be positive, and positive का मतलब student image is erect. Student image का साइज पॉजिटिव कब आ सकता है, जब ये आप इधर से ऊपर की तरफ हो, वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज हो। नीचे की तरफ इमेज बनेगी तो हमेशा याद रखना इमेज का साइज निगेटिव आएगा, उस टाइम पर रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बनेगी। ठीक है, एक और क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए। ठीक है स्टूडेंट, देखिए इधर क्वेश्चन है student, an erect image three times the size of object. Student एक इरेक्ट इमेज है जो कि साइज ऑफ ऑब्जेक्ट का तीन गुना है विद ए कॉनकेव मिरर। कौन से मिरर से बन रही है, कॉनकेव मिरर से, ऑफ रेडियस ऑफ कर्वेचर, जिसका रेडियस ऑफ कर्वेचर थर्टी सिक्स सेंटीमीटर है। आपसे स्टूडेंट पूछा है यू की वैल्यू, वी की वैल्यू, एफ की वैल्यू। ठीक है डियर स्टूडेंट, देखिए इधर इमेज, इरेक्ट इमेज, इमेज का साइज तीन गुना है, तीन times of the size of object. Student image का साइज दो गुना है ऑब्जेक्ट से, चार गुना है ऑब्जेक्ट से, पाँच गुना है ऑब्जेक्ट से, वन अपॉइंट थ्री टाइम्स है, ये क्या है स्टूडेंट? सो आंसर है this is the value of magnification. ये, ये आपको बहुत क्वेश्चन स्टूडेंट बहुत ही सुंदर क्वेश्चन बन जाता है मैग्निफिकेशन को इस्तेमाल करके, क्योंकि मैग्निफिकेशन जैसे ही दिया जाता है तो आपसे एक वेरिएबल छीन लिया जाता है। देखो आप देखेंगे इसमें ना वी दे रखा ना यू दे रखा, सिर्फ आर दे रखा है, एक वेरिएबल की वैल्यू दे रखी है बस, बाकी सारे वेरिएबल अननोन कर दिए, बाकी सब यू वी एफ सब फाइंड करना है आपको। अब क्या करेंगे आप? तो स्टूडेंट जैसा कि यहाँ कॉन्सेप्ट दे रखा है थ्री टाइम्स, ये हमें इस्तेमाल करना है। तो ये थ्री टाइम्स का मतलब स्टूडेंट ये मैग्निफिकेशन की वैल्यू है। किसकी वैल्यू है स्टूडेंट? मैग्निफिकेशन की। So M is equal to three लिख लिया हमने। और स्टूडेंट रेडियस ऑफ कर्वेचर दे रखा है थर्टी सिक्स सेंटीमीटर, इससे हम क्या निकाल लेंगे? फोकल लेंथ। अभी मैंने प्रीवियस क्वेश्चन बताया था फोकल लेंथ कैसे निकालते हैं, radius of curvature upon two, cut cut किया एटीन सेंटीमीटर आ गया। ठीक है जी स्टूडेंट, मैग्निफिकेशन वैल्यू थ्री, मैग्निफिकेशन वैल्यू थ्री रखते हैं और मैग्निफिकेशन फॉर्मूला होता है माइनस वी अपॉन यू। यहाँ से हम वी की वैल्यू पुट करेंगे, इस यू को उधर मल्टीप्लाई में पहुंचा देंगे, v is equal to minus three, इसकी वैल्यू पुट करेंगे स्टूडेंट थ्री इंटू ये माइनस उधर ले जाते हैं तो v is equal to minus three into V हो जाए, यू हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, इस माइनस को यहाँ लेके इधर लेके कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। ठीक है, तो v is equal to कितना हो गया, माइनस थ्री इंटू यू। इसको इक्वेशन फर्स्ट मान रखा है, इसको इक्वेशन में सेकंड मान रखा है। इसको इक्वेशन में स्टूडेंट फर्स्ट इसलिए मान रखा है क्योंकि देखो m is equal to minus V upon U होता है, m is equal to minus sorry H I upon H O भी तो होता है, तो H I upon H O बराबर थ्री, इसका भी मतलब सेम है, माइनस वी अपॉन यू बराबर एम, इसका भी मतलब सेम ही है, लेकिन हमें इससे मतलब है अभी, उसको हम छोड़ देते हैं, अभी उसको बताऊंगा क्यों नहीं छोड़, परेशान कर रहा हूँ उसको। ठीक है, देखिए इधर, सो हमने वी की वैल्यू पुट करी माइनस थ्री इंटू यू। अब हमारा मिरर फॉर्मूला लगता है, एफ की वैल्यू हमें पता है एटीन सेंटीमीटर, कौन सा मिरर स्टूडेंट कॉनकेव, तो माइनस लगा लेंगे, is equal to one upon minus three U, minus three U plus student V की वैल्यू पुट कर दी हमने, देखो वी की जगह क्या रख दिया माइनस थ्री यू, और यू की जगह यू रखेंगे ही, तो देखिए इसमें वेरिएबल कितने बचे, सिर्फ एक वेरिएबल अननोन बचा, दैट इज यू। सोल्व कर सकते हैं, एलसीएम लिया स्टूडेंट कितना आया, इसको ऐसे कैसे लिख दिया, एलसीएम लिया थ्री यू आ गया, थ्री यू से थ्री यू कैंसिल, वन बचा, वन की मल्टीप्लाई ऊपर करी तो माइनस साइन है, माइनस का वन प्लस यू से यू कैंसिल, थ्री बचा, थ्री की मल्टीप्लाई ऊपर करी तो प्लस का थ्री, माइनस वन और प्लस थ्री कितना आता है स्टूडेंट, कितना आता है प्लस का टू, प्लस का टू इज इक्वल टू में क्या था one upon eighteen, cross multiply कर देते हैं स्टूडेंट, थ्री यू वन की मल्टीप्लाई थ्री यू में three U is equal to eighteen to जा सिक्स थर्टी सिक्स। ठीक है स्टूडेंट, अब हम क्या करेंगे, थ्री को उधर डिवाइड में पहुँचा देंगे। So u is equal to thirty six upon three, three से थर्टी सिक्स कटा कितना है स्टूडेंट, ट्वेल्व सेंटीमीटर। और माइनस का आया, इसका मतलब इमेज किधर बन रही होगी स्टूडेंट, लेफ्ट में बन रही होगी। और लेफ्ट में इमेज कैसी बनती है, सॉरी हाँ सो ऑब्जेक्ट है ना यू, तो यू तो हमारा ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्जेक्ट हमारा किधर है स्टूडेंट, लेफ्ट में है, और ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट में ही होता है। इसने भी प्रूव कर दिया कि यू हमेशा निगेटिव ही आता है, ठीक है। अब यू की वैल्यू ट्वेल्व सेंटीमीटर, इसमें यू की वैल्यू पुट करो कितना आता है, तो we is equal to आ जाएगा माइनस थ्री इंटू यू की वैल्यू कितनी, twelve centimetre, minus three into twelve, तो v is equal to thirty six centimetre. U की वैल्यू माइनस में है और माइनस यहाँ ऑलरेडी भी है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ट्वेल्व थ्री जा thirty six centimetre, v is equal to thirty six centimetre. हमें वी यू चल गया पता, वी चल गया पता, एम चल तो पता ही था, एच आई भी पर हम लोग फाइंड कर सकते हैं करना चाहे तो, ठीक है। बट हमसे पूछा नहीं था, यू ये चल गया पता, वी चल गया पता और एफ हमें ही फाइंड हो गया था, ठीक है स्टूडेंट। सो आज के लिए इतना ही काफी है स्टूडेंट। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग स्टडी करेंगे reflection ऑफ light के बारे में। ये क्वेश्चन स्टूडेंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बोर्ड एग्जाम के लिए, एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन अक्सर आते हैं, ठीक है। Thank you.